गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वर गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। आप सभी को यहाँ आया हूँ महामाया के इस मंदिर क्षेत्र में, तो एक बात जरूर बता देता हूँ। अपने घर में गुरु की स्थापना हो गई और हमने गुरु पादुकाओं को रखा। हमारे से रोज पूजा होती है या नहीं होती है, रोज मंत्र होता है या नहीं होता है। बहुत सारे लोग तंत्र बाधा से पीड़ित भी रहते हैं और कहते हैं कि गुरुजी हमारे को गुरु मंत्र जप ही नहीं होता, गुरु की पूजा करने जाते हैं पूजा नहीं होता, मन नहीं लगता, या फिर घर में कुछ न कुछ ऐसी बातें होते हैं। इसलिए मैंने इस बार परम पूज्य सदगुरुदेव जी से आज्ञा लेकर गुरु रक्षा कवच मैंने तैयार किया है। जो लोग अनुभव करते हैं कि हमारे घर में तंत्र बाधा है और तंत्र बाधा रहने के कारण हमारे घर में कार्य नहीं होते, या पति पत्नी में मनमुटाव है, बच्चे नहीं पढ़ते, बच्चों को सक्सेस नहीं मिलता, या कार्य में व्यापार में नहीं मिलता, वो लोग गुरु रक्षा कवच धारण करें, जो एक वर्ष तक आपके गले में धारण करके रहने से आपको किसी प्रकार की आपत्ति नहीं आती और किसी प्रकार का मन में भेदभाव आना या गुरु मंत्र के गुरु के प्रति निष्ठा कम होना या गुरु के प्रति अपनी भावना कम होना, अपने को आध्यात्म में मन नहीं लगना, ऐसे लोग समझते हैं। वो लोग अपने बच्चों के लिए, अपने पति अगर कोई पीता है और घर में बहुत ही अशांति रहती है, ऐसे लोग जो आपको शत्रु अकारण ही सताते हैं, ऐसे लोग ऐसे समय में जो गुरु रक्षा कवच अपने घर में धारण करते हैं उनको यह बाधाएं नहीं होती। और इस गुरु रक्षा कवच को एक मंत्र एक साल तक धारण करके अपने घर में अपने बच्चों को भी अपनी पत्नी को भी धारण करने के लिए एक एक वर्ष तक दे सकते हैं। जब तक यह है आपकी चित्त में गुरु के प्रति हीन भावना आना या अध्यात्म के प्रति हीन भावना आना या हम कोई गलतियां करते कर बैठना जिससे घर में सुख शांति ना हो। अगर गुरु रक्षा कवच हो तो हमारे से गलतियां नहीं होती और गलतियां नहीं होने से हमारे में सुख शांति नहीं जाती। तो इस गुरु रक्षा कवच को भी हमने इस बार तैयार किया है, क्योंकि बहुत दिनों के बाद, शायद मैं समझता हूँ 12 साल के बाद गुरु रक्षा कवच पहली बार यहाँ महामाया मंदिर के क्षेत्र में मैंने गुरु रक्षा कवच किया है। जो लोग गुरु रक्षा कवच ला लें, मैं गुरु रक्षा कवच का स्तोत्र मैं स्वयं आपको पढ़कर उस रक्षा कवच को आपके हृदय में स्थापित करता हूं, ताकि आपके घर में किसी प्रकार, आपके बच्चों के लिए भी आप ले सकते हैं, आपके लिए भी, आपके परिवार में कोई बीमार है उसकी बीमारी कम नहीं होती, या कोई उसके जीवन में सक्सेस नहीं होता, उसके जीवन में सफलता नहीं है, परीक्षा है नहीं पढ़ता, तो ऐसे समय में इस गुरु रक्षा कवच को धारण करना श्रेष्ठता कही गई है। नंबर 1। नंबर 2, आपसे ये कहता हूं कि मैंने जैसे आज कहा केवल वो लोग जो लोग महामाया से ये प्रार्थना करते कि माँ इस संसार में मेरे घर में स्त्रियों को आदि दूसरे आक्रांताओं के कारण, आक्रमण करने वालों के कारण कुछ भी मेरे घर में अशांति ना हो, झगड़े ना हो। अगर आपको आपके घर के बगल में रहने वाले या फिर खेतों में बगल में रहने वाले कोई देते हैं और कोर्ट केसेस चल रहे हैं, जिससे उस शत्रुओं का आपके ऊपर हावी होना, अन्याय हो रहा है आपके ऊपर, ऐसी समय में महामाया यंत्र बहुत अच्छी तरह काम करता है। और जिसको राज्य की कांक्षा है उसको केवल उन्हीं को यंत्र जो लेते हैं उन्हीं को महामाया मंत्र दूंगा। जैसे आजकल राजा किसको कहा जाता है, पंच हो, सरपंच हो, एमएलए हो, मिनिस्टर हो, एमपी हो, इन सभी को कहा जाता है। महामाया ने राजा को राज्य में शांति बनाने के लिए और राज्य प्राप्ति के लिए ही वहां महामाया का यंत्र तैयार किया था। और ऐसा यंत्र आज तक नहीं हुआ। आप यहाँ के पुजारियों को भी पूछ सकते हैं कि क्या महामाया का यंत्र नवारणो मंत्र से हटकर है क्या? वो कहेंगे नहीं। और उस महामाया यंत्र को मैंने उस मंत्र के साथ माता की कृपा से, सदगुरुदेव की कृपा से वो यंत्र तैयार किया है। जो राजनीति में प्रवेश रखते हैं, जो कोई अपने घर में एक तरह की श्रेष्ठता प्राप्त करना चाहते हैं, अपने कामों में यश, अपने नौकरी में यश कर प्राप्त करना चाहते हैं, नौकरी में कोई बाधाएं नहीं चाहते हैं, वो लोग भी महामाया यंत्र को अपने पास रखें। लेकिन प्रार्थना करने पर ही दिया जाएगा, तब तक नहीं दिया जाएगा। और अब जिनका मंत्र हो गया है वो लोग वो 16 सुपारियों को गुरु पादुकाओं के साथ उस पीले कपड़े में बांध रहे हैं और मेरे पास आए, उनको मैं शक्तिपात दीक्षा देता हूँ। लाइन से आए, उन सारे 16 सुपारियों को, गुरु पादुकाओं को उस पीले कपड़े में बांध दें और वो बांध लेकर पोटली लेकर मेरे पास आए, मैं दीक्षा प्रदान करता हूँ। इसलिए मैं यह शक्तिपात दीक्षा आपको प्रदान कर रहा हूँ कि आपके आध्यात्मिक जीवन में किसी प्रकार की कठिनाई या अड़चन न आए। आप सब लोग जैसे ही मैं दीक्षा दे रहा हूँ तब मेरे आंखों में देखें और वहीं से सीधे अपने जगह जाकर बैठे जहाँ है आपके पास गुरु पादुकाओं को पास में सामने रखें। आप लोग, मैं जब कवच पढ़ता हूँ तो मेरे आंखों में देखें और आप कवच को आपके दाहिने हाथ में रख लें। इस कवच का धारण करने का अर्थ यह है कि आपको गुरु कार्य करने में कोई दिक्कत ना आए, आपके सर्व कार्यों में सिद्धि हो और आपके ऊपर किसी प्रकार की तंत्र बाधा कोई ना हो, कोई आपका शत्रु भी आपका मित्र बन जाए। आपको कोई सता रहे हैं घर के बगल वाले लोग, खेतों में वगैरह, कोई कोर्ट केस चल रहा है, आपके ऑफिस में आपको ठीक तरीके से नहीं होता, तो अनुकूलता प्राप्त करने के लिए गुरु कवच से श्रेष्ठ बढ़कर कुछ नहीं है। जिन लोगों ने गुरु कवच लिया है वो लोग अपने दाहिने हाथ में गुरु कवच पढ़ ले। मैं जब गुरु कवच पढ़ रहा हूँ मेरे आंखों में मेरे तरफ देखते रहे।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। श्री सिद्ध मानव मुखा गुरुः स्वरूपं संसार दाह शमनं द्विभुजं त्रिनेत्रं वामांक शक्ति सकला भरणैर्विभूषं ध्याये जपे सकल सिद्धि फलप्रदं च। गुरुदेवताभ्यो नमः। ध्यायामि, ध्यानं समर्पयामि। आप मन में ऐसा एक मान लो कि आप गुरु जी की पूजा कर रहे हैं। लम पृथ्वी तत्वात्मकं गंधन तन्मात्रकं प्रकृत्यात्मकं गंधं सशक्तिकाय श्री गुरुवे समर्पयामि नमः। होम आकाशात्मकं शब्द तन्मात्र प्रकृत्यात्मकं पुष्पं सशक्तिकाय श्री गुरुवे समर्पयामि नमः। यं वायुवात्मकं स्पर्श तन्मात्र प्रकृत्यात्मकं धूपं सशक्तिकाय श्री गुरुवे समर्पयामि नमः। ओम रम वन्यात्मकं रूपतंत्र प्रकृत्यात्मकं दीपं सशक्तिकाय श्री गुरुवे समर्पयामि नमः। ओम अमृतात्मकं रस तन्मात्र प्रकृत्यात्मकं नैवेद्यं सशक्तिकाय श्री गुरुवे समर्पयामि नमः। सम सर्वात्मिकां तांबूलादि सर्वोपचार पूजां सशक्तिकाय श्री गुरुवे समर्पयामि नमः। अब कवच का पाठ कर रहा हूँ। ओम नमः सच्चिदानंद नाथाय तु शिखायां पातु मे सदा निखिलेश्वरानंद नाथ शिरो में रक्षे सदा। पराशक्ति दिव्यानंदनाथो भाले च रक्षतु कामेश्वरानंदनाथो मुखं रक्षतु सर्वधृक्। दिव्योघो मस्तकं देवी पातु सर्वशिरः सदा। कंठाधिनाभि पर्यन्तं सिद्धोघा गुरुप्रिये भोगानंदनाथ गुरु पातु दक्षिण बाहुकं समयानंदनाथाश्च संततं हृदये अवतु। सजानंदनाथाश्च कटिं नाभिं च रक्षतु एष स्थानेषु सिद्धौघा रक्षन्तु गुरवः सदा। अधरे मानवौघश्च गुरुवे कुलनायके गगनानंदनाथाश्च गुल्फयो पातु सर्वदा। नीलौघानंदनाथ रक्षेत् पादपृषदः स्वात्मानंदनाथ गुरु पादांगुली रक्षतु। कंदोलानंदनाथाश्च रक्षेत् पादतले सदा। इत्येवं मानवौघाश्च न्यसेन्नाभ्यादिपादयोः। गुरुर्मे रक्षेत् उर्व्यं सलिले परमो गुरुः परम पर गुरुर्वहनो रक्षेत् शिववल्लभे। परमेष्टि गुरुवैश्च रक्षेत् वायुमण्डले शिवादि गुरुवः साक्षात् आकाशे रक्षेत् सदा। इंद्रो गुरुः पातु पूर्वे अग्नियां गुरुरग्न्या दक्षे यमो गुरुः पातु नैऋत्यां निरृति गुरुः। वरुणो गुरु पश्चिमे वायव्यां मारुतो गुरुः। उत्तरे धनधः पातु ऐशान्याम् ईश्वरो गुरुः। ऊर्ध्वं पातु गुरुर्ब्रह्मानन्तो गुरुप्यतः। एवं दश दिशा पातु इंद्रादि गुरुवक्रमात्। शिरसः पादपर्यन्तं पान्तु दिव्यो सिद्धयः। मानवभाष गुरुवो व्यापकं व्यान्तु सर्वदा। सर्वत्र गुरुरूपेण संरक्षे साधकोत्तमम्। आत्मानं गुरुरूपं च ध्यायेत् मन्त्रं सदा वयुः। आप रक्षा धारण कर लो। इत्येवं गुरुकवचं ब्रह्मलोकोऽपि दुर्लभं तव प्रीत्या मया ख्यातं न कस्य कथितं प्रिये। पूजाकाले पठेद्यस्य जपकाले विशेषतः त्रैलोक्य दुर्लभं देवी भुक्तिमुक्तिफलप्रदं सर्वमन्त्रफलं तस्य सर्वयन्त्रफलं तथा सर्वतीर्थफलं देवी यः पठे कवचं गुरु। अष्टगन्धेन भूज्य लिख्यं चक्रसंयुतं कवचं गरुडपङ्क्तेन भक्त्या च शुभवासरे पूजये धूपदीपाति सुधाविसहितसंयुतैः सर्प गुरुमन्त्रेण साधकः शुद्धचेतसा धारयेत् कवचं देवी इडहमू इहमू भूतभयापं पठेन् मंत्र त्रिकालं च हि मुक्तो भव बंधनात्। एवं कवचं परम दिव्य सिद्धौ कलावान इति पुरश्चरण सर्वश्रासे द्वितीय प्रश्ने दशम पटले ईश्वरी देवी संवादे श्री गुरु कवचम संपूर्णम। हो सके तो गुरु कवच आपको दिया गया है, इसका 21 दिन तक रोज एक बार पाठ करो, अच्छा रहेगा। नहीं पढ़े तो भी कोई बात नहीं, लेकिन पढ़ लेते हैं तो अच्छा है। गुरु कवच दिया गया है। अब सब लोग बैठ जाओ और केवल महामाया यंत्र जो लिए हैं वो लोग खड़े रहो। महामाया यंत्र जिन्होंने लिया है वो लोग खड़े रहो। उसके बाद मंत्र बोलने के बाद उस जो आपके पास उसमें माला है उसको धारण करो और यंत्र को आपके घर में, पूजा स्थान में, आपके जेब में और आपके घर में रखने से निश्चित रूप से यहाँ जो महामाया माता जी है, जिनकी जो महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली के रूप में यहाँ है, उस माता जी की कृपा निश्चित रूप से आप पर होगी और इस क्षेत्र की महिमा का ज्ञान होगा, इस क्षेत्र की श्रेष्ठता का ज्ञान होगा। इस श्रेष्ठता में आप राजा बन सकोगे। राजा का अर्थ होता है हम नौकरी में है तो अच्छे पद पर रहेंगे, हम गांव में राजनीति करें तो राजनीति के पद पर आएंगे, हम व्यापार करें तो व्यापार में अच्छी उच्च स्थिति में प्राप्त करेंगे। इस प्रकार मैं महामाया अष्टक को पढ़ रहा हूँ। आप यंत्र को सामने, यंत्र और माला को दाहिने हाथ में रख लें और जो गुटिका है महामाया पूर्ण अष्टक पढ़ने के बाद आप जब घर जाओगे तब आपके ऊपर से गुटिका को 3 बार घुमाकर दक्षिण दिशा को फेंक दो और यंत्र को आपके पास रख लेना है, माला को अभी धारण करना है महामाया अष्टक और मंत्र बोलने के बाद।